सो गाइस, क्या आप लोग का भी ये T900 Ultra Smartwatch lag या हैंग आप लोग का कर रहा है? जैसे आप लोग यहाँ पर जो स्क्रीन पर टच कर रहे हो, आप लोग यहाँ पर कोई भी चीज़ यहाँ पर वर्क नहीं कर रहा है। मेरा तो यहाँ पर वर्क कर रहा है, बट अगर आप लोग का नहीं कर रहा, कुछ इस तरीके से आप लोग का हो रहा है, जैसा कि आप लोग यहाँ पे देख ही सकते हो। एंड यहाँ पर आप लोग का ऑटोमेटिक से यहाँ पे ऐप ओपन हो जा रहा होगा, कुछ आप लोग का सेटिंग्स इस तरीके से हो रहा होगा। तो अगर आप लोग का इस तरीके से हो रहा है तो आप लोग उसे कैसे यहाँ पर सॉल्व कर सकते हो, तो आज हम लोग यही जानने वाले हैं। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर हमारे चैनल पर न्यू हो तो हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन वाले बटन को दबाकर उसे ऑल पर सेलेक्ट करें ताकि मेरे आने वाले वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। सब हम वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले देखो, आप लोग को जो SMART WATCH Hang कर रहा है, हैंग क्यों करता है वो समझते हैं। इसके बाद हम लोग यहाँ पे समझेंगे कि आप लोग का SMART WATCH Hang कर रहा है तो आप लोग यहाँ पे करना क्या चाहिए। देखो, हैंग इसीलिए होता है, या तो आप, आप लोग का SMART WATCH यहाँ पर हो सकता है कि पहले से हैंग कर रहा हो, आप लोग का SMART WATCH जो डिलीवर हुआ वो आप लोग का हो सकता है SMART WATCH ही खराब हो। दूसरा ये हो सकता है आप लोग का SMART WATCH के अंदर पानी चले गया होगा, क्योंकि ये SMART WATCH जो आप लोग का वाटर प्रूफ नहीं है। 90% चांस यही रहता है कि अगर आप लोग का SMART WATCH में पानी चले जाता है, इसी कारण आप लोग का SMART WATCH Hang करने लगता है। अदरवाइज जैसे आप लोग जो है अपने SMART WATCH को चार्ज में लगाते हो और चार्ज में लगाने के बाद आप लोग का SMART WATCH पूरी तरीके से हीट हो जाता है, यानी कि आप लोग का SMART WATCH है चार्ज में लगने के बावजूद भी आप लोग का SMART WATCH बहुत ज़्यादा वहाँ पर जो गर्म हो जाता है, इसी कारण आप लोग का SMART WATCH यहाँ पर जो है लैग करने लगता है। और अगर आप लोगों ने इस्तेमाल कर लिया है इस SMART WATCH को बहुत दिन, यानी कि 1 मंथ अगर आप लोगों ने यूज़ किया है, उसके बाद भी आप लोग के SMART WATCH जो यहाँ पर हैंग करने लगते हैं, ऑटोमेटिक से यहाँ पर क्राउन बटन वर्क करना बंद कर जाते हैं। एंड then यहाँ पर ये ऑटोमेटिक से आप लोग का स्क्रीन यहाँ पर इस तरीके से चेंज होने लगते होंगे, इस तरीके से आप लोग का ऐप स्टाइल सभी चीज़ आप लोग यहाँ पर चेंज होते हैं। तो अब देखो आप लोग को करना क्या सॉल्यूशन, आप, आप लोग यहाँ पे जानो आप लोग यहाँ पे करना क्या है अगर आप लोग का भी SMART WATCH Hang कर रहा है तो। तो सबसे पहले आप लोग यहाँ पर जो SMART WATCH को अपडेट करना होगा। अपडेट जैसे आप लोग यहाँ पे करोगे उसके बाद आप लोग का SMART WATCH ये सही हो जाएगा। देखो अपडेट होगा कैसे, जब आप लोग का SMART WATCH के यहाँ पर ब्लूटूथ ऑन होगा तब ना। अगर आप लोग का ब्लूटूथ ऑन नहीं हो रहा है तो इस कंडीशन आप लोग करना क्या, SMART WATCH के एक बार आप लोग को सिंपली ऑफ कर देना। जैसे आप लोग पावर ऑफ करोगे SMART WATCH को, उसको फिर से आप लोग को पावर ऑन कर देना है SMART WATCH को। अब जैसे आप लोग अपने SMART WATCH को पावर ऑन करोगे, पावर ऑन करने के बाद आप लोग का SMART WATCH ऑटोमेटिक से ब्लूटूथ उसका जो है अनेबल हो जाता है। ब्लूटूथ जैसे आप लोग का अनेबल हो जाएगा, इसके बाद सिंपली आप लोग को यहाँ पर जो स्मार्टफोन लेना, ले लेना है, आप लोग को इससे कनेक्ट करना है। तो यहाँ पर तो मैं अभी SMART WATCH को यहाँ पर यूज़ कर रहा हूँ। अब आप लोग यहाँ पर देखो करना क्या है, तो सिंपल आप लोग को इस तरीके से इसमें भी इसके ऐप्स को ओपन कर लेना है। अब जैसे आप लोग यहाँ पर इसके ऐप्स को यहाँ पर ओपन करोगे, आप लोग ध्यान से देखो यहाँ पर आप लोग को क्या क्या यहाँ पर करना है। ऐप्स ओपन करने के बाद आप लोग को सिंपल SMART WATCH को कनेक्ट करना पड़ता है। तो आप लोग SMART WATCH को पहले तो कनेक्ट कर लेना। तो यहाँ पर हम लोग सिंपली डिवाइस को यहाँ पर जो हम लोग कनेक्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हो मैंने फ्लाइट मोड पे दिया है। जैसे हम लोग फ्लाइट मोड से हटाएंगे तो ऑटोमेटिक से यहाँ पर ये आ जाएगा इसमें। एंड then यहाँ पर ये कनेक्ट हो चुका है।
तो देखो कनेक्ट होने के बाद अब आप लोग यहाँ पर देखो क्या चीज़ यहाँ पर नहीं करते। आप लोग SMART WATCH को अपडेट नहीं करते हो, बार बार आप लोग को यहाँ पर जो इसमें अपडेट आता होगा, बट आप लोग यहाँ पर ध्यान नहीं देते हो, अपडेट नहीं करते हो, इस SMART WATCH को अपने स्मार्टफोन से कनेक्ट नहीं करते होगे, इसी वजह से आप लोग का SMART WATCH जो हैंग करता है। क्योंकि स्मार्टफोन रहे चाहे स्मार्टफोन रहे, स्मार्टफोन या SMART WATCH रहे, किसी भी चीज़ को आप लोग को यहाँ पर रीसेट करना ही चाहिए। ज़्यादातर आप लोग का चाइना वाला SMART WATCH जो रहता है उसमें आप लोग को यहाँ पर जो है महीना वन मंथ अगर हो गया, एक महीना हो गया है, तो आप लोग को रीसेट कर देना चाहिए वो SMART WATCH। क्यों? क्योंकि वहाँ पर जो रहता है, जैसा कि आप लोग देख ही रहे हो, हैंग वगैरह का इशू आप लोग को फेस करने को मिल रहा है। अब देखो हैंग SMART WATCH हो रहा होगा तो हम लोग यहाँ पर रीसेट कैसे करेंगे, तो मैंने आप लोग को बताया smart watch T900 Ultra या T800 Ultra को आप लोग को पावर ऑफ कर देना है। अब जैसे पावर ऑफ करोगे इसके बाद जो है आप लोग को अपने SMART WATCH को जो है इस स्मार्टफोन या SMART WATCH से कनेक्ट कर देना है। तो मैं यहाँ पे स्मार्टफोन नहीं यूज़ कर रहा हूँ, मैंने आप लोग को पहले ही बताया सेफ्टी पर्पज़ के लिए आप लोग को स्मार्टफोन से इस SMART WATCH को कनेक्ट नहीं करना है, तो इसीलिए मैंने SMART WATCH से यहाँ पर कनेक्ट किया, जो कि Android smart watch S16 Ultra। तो यहाँ पे SMART WATCH से कनेक्ट कर देना, यहाँ T900 Ultra लिखा हुआ आ जाएगा, जो से भी आप लोग का नेम होगा। अब आप लोग को ऊपर की तरफ स्वैप करना है, यहाँ पर रीसेट डिवाइस देख रहे हो। अब आप लोग को रीसेट डिवाइस के ऑप्शन के ऊपर क्लिक करके कंफर्म के ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे आप लोग कंफर्म करोगे उसके बाद जो आप लोग का SMART WATCH में रीसेट लगना स्टार्ट हो जाएगा। या तो आप लोग यहाँ से भी कर सकते हो, बट आप लोग का स्क्रीन हैंग कर रहा है तो आप लोग यहाँ पे करोगे कैसे, यहाँ पर रीसेट का ये बटन दिया गया, यस करोगे तो ऑटोमेटिक से रीसेट हो जाएगा। अगर आप लोग का SMART WATCH कनेक्ट नहीं हो पा रहा है स्मार्टफोन से तो आप लोग एक बार यहाँ पर ट्राई करना, यहाँ पर इस तरीके से इसे रीसेट करने का। इसके ऑप्शन के ऊपर क्लिक करके यस का जैसे आप लोग ऑप्शन के ऊपर क्लिक करोगे तो आप लोग का SMART WATCH जो है रीसेट हो जाएंगे। अब देखो SMART WATCH रीसेट हो गए, तो उसके बाद आप लोग को SMART WATCH रीसेट होने के बाद ये मत समझने लगा ना हमारा SMART WATCH वर्क कर रहा है तो हम लोग छोड़ दें। नहीं, रीसेट करने के बाद भी आप लोग का SMART WATCH हैंग करेगा, पर आप लोगों को पता ही नहीं चलेगा। कभी कभी आप लोग का SMART WATCH हैंग भी करने लगा। इसके लिए आप लोग को यहाँ पर करना क्या है, यहाँ पर आप लोग को कनेक्ट करने के बाद आप लोग को यहाँ पर जो है स्वैप करना है। यहाँ पर आप लोग को दिखेंगे OTA अपग्रेड। अब देखो OTA अपग्रेड के बारे में मैंने इसके पहले भी वीडियो बनाया, आप लोग चाहो तो वहाँ पर देख सकते हो। OTA अपग्रेड के ऑप्शन को पर जैसे आप लोग क्लिक करोगे तो यहाँ पर एक चेकिंग होता है। तो यहाँ पर अगर आप लोग का सॉफ्टवेयर इसमें अपडेट नहीं होगा इस SMART WATCH में तो आप लोग को वहाँ पर अपडेट करने के लिए आ जाएगा। यहाँ पर देख सकते हो नो नीड टू अपडेट, यानी कि ये SMART WATCH अपडेट है, उसीलिए तो हमारे SMART WATCH हैंग नहीं कर रहा है। अब तक आप लोगों ने देखा मैं कोई सा भी SMART WATCH हैंग किया है, मैंने उस एक SMART WATCH था T800 Ultra, उस SMART WATCH को मैंने पूरे तरीके से तोड़ दिया था, इसलिए वो SMART WATCH हैंग कर रहा था। बट ऐसे मैं यूज़ करता तो यहाँ पर मेरे साथ ये ऐसा हुआ ही नहीं है जिसमें कि हैंग करने लगे। क्यों? क्योंकि मैं इस SMART WATCH को कभी कभी यहाँ पर जो है इस SMART WATCH से कनेक्ट करता हूँ। आप लोग स्मार्टफोन से कनेक्ट नहीं करते होगे, आप लोग को भी यहाँ पे कभी-कभी कनेक्ट करना चाहिए SMART WATCH को, क्योंकि इसका जो यहाँ पर डेट और टाइम रहता है ऑटोमेटिक से यहाँ पर जो है 24 आवर्स में यहाँ पर कन्वर्ट हो जाता है। बहुत लोग को भी ये भी क्वेश्चन रहता है हमारे SMART WATCH में ट्वेल्व आवर टाइम कैसे सेट करें, तो आप लोग वहाँ पर करना कुछ नहीं, ट्वेल्व आवर टाइम सेट नहीं कर सकते हो। हाँ, बट एक चीज़ कर सकते हो, वो यह चीज़ आप लोग वॉच फेस को चेंज कर लो। ये जो वॉच फेस है आप लोग देख सकते हो, ये आप लोग का ट्वेल्व आवर वाला वॉच फेस है, आप लोग ये सब लगा सकते हो। बट अगर आप लोग बोलोगे मुझे इसमें ट्वेल्व आवर वाला वॉच फेस चाहिए तो वैसा तो यहाँ पर नहीं होने वाला। जैसे आप लोग देख सकते हो ट्वेल्व ट्वेंटी एट यहाँ पर टाइम हो रहा है। उसके बाद जैसे यहाँ पर एक बजेगा तो यहाँ पर एक के बदला आप लोग को यहाँ पर जो है तेरह देखने को मिलेंगे, यानी कि इसमें ट्वेंटी फोर आवर्स वाला टाइम यहाँ पर चल रहा है इसमें। तो इसीलिए आप लोग यहाँ पर जो है स्मार्ट वॉच को बार बार अगर आप लोग कनेक्ट करते हो तो बहुत अच्छा है, आप लोग को स्मार्ट वॉच को कनेक्ट करना चाहिए। इसके बाद आप लोग यहाँ पे करना क्या, सिंपल आप लोग स्मार्ट वॉच को रिसेट भी आप लोग यहाँ पे कर सकते हो। उसके बाद आप लोग को सिंपल यहाँ पर सेटिंग्स में जाना होगा। इसके लिए सेटिंग्स में यहाँ पे चले जाना है। यहाँ पर आप लोग को मोर का ऑप्शन देखने को मिलेंगे। चेंज द वॉच के ऑप्शन के ऊपर क्लिक करोगे तो यहाँ पर आप लोग को वॉच फेस भी यहाँ पर चेंज करने के लिए आ जाएगा। अब देखो जैसे हम लोग इसके ऑप्शन के ऊपर क्लिक करेंगे एंड देन यहाँ पर जैसे हम लोग टच करेंगे तो इसमें आप लोग का डायल मैनेजमेंट यहाँ पर जो ओपन हो जाएगा। अब आप लोग जो सभी वॉच फेस चाहो वो आप लोग चेंज कर सकते हो। देखो वॉच फेस से भी स्मार्ट वॉच आप लोग का हैंग करता है, आप लोग को पता नहीं है। अगर आप लोग हार्ड वॉच फेस इस स्मार्ट वॉच में लगा देते हो उस कंडीशन में भी आप लोग का स्मार्ट वॉच हैंग करने लगता है। तो आप लोग को थोड़ा सा आप लोग को हाई क्वालिटी का वॉच फेस इसमें नहीं लगाना है, आप लोग हल्का सा आप लोग यहाँ पर जो है लो क्वालिटी का वॉच फेस लगा सकते हो। जैसे कि आप लोग वहाँ पर उतना एनिमेशन नहीं रहना चाहिए जैसे इसमें आप लोग का एनिमेशन हो रहा है, इसमें भी आप लोग का मूवमेंट हो रहा है, ये सब आप लोग को वॉच फेस मत लगाना। एंड देन ये सब आप लोग नॉर्मल वॉच फेस जो यहाँ पर लगा सकते हो। एंड देन ये भी आप लोग वहाँ पर मत लगाना क्योंकि आप लोग का स्मार्ट वॉच हैंग कर रहा है, ऊपर से आप लोग और जो आप लोग का स्मार्ट वॉच हैंग करने लगेगा। अगर मैं ये आप लोग को लगा कर दिखाऊँ, देखते हैं इसमें सपोर्ट करता है या नहीं, क्योंकि बहुत सारे स्मार्ट वॉच में जो रहते हैं हाई क्वालिटी का वॉच फेस वो सपोर्ट ही नहीं करने लगते, चाहे T800 Ultra हो या नाइन हंड्रेड अल्ट्रा हो। चलिए गॉट इट के ऑप्शन के ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर ये सपोर्ट नहीं किया। अभी लो भी बैटरी है इस स्मार्ट वॉच को, इसीलिए हो सकता है सपोर्ट नहीं कर रहा है। बट अगर इस स्मार्ट वॉच सपोर्ट नहीं करोगे तो आप लोग का आधा वॉच फेस लगेगा एंड देन आधा आप लोग का वॉच फेस लगेगा ही नहीं। इसी से आप लोग पता कर सकते हैं हमारे स्मार्ट वॉच में वॉच फेस सपोर्ट नहीं किया, इसलिए आप लोग को थोड़ा सा यहाँ पर जो चेक करके अपने स्मार्ट वॉच में वॉच फेस को यहाँ पर चेंज करना चाहिए। इसके बाद देखो आप लोग को यहाँ पर करना क्या है, यहाँ पर आप लोग वॉच फेस तो समझ गए, वॉच फेस का आप लोग चेंज भी कर सकते हो। इसके साथ आप लोग यहाँ पर ओ टी अपग्रेड यहाँ पर देखते रहना एंड देन आप लोग अपने स्मार्ट वॉच को एक बार रिसेट भी कर लेना। इसके बाद आप लोग यहाँ पर जो देख सकते हो काइंडली डिमांड है delete all data and remove device, आप लोग इसे भी आप लोग यूज़ करना। ये जो रिमूव का आप लोग ऑप्शन यहाँ पर देख सकते हो, ये आप लोग का स्मार्टफोन में भी देखने को मिल जाएगा रिमूव का ऑप्शन। जैसे आप लोग इस ऑप्शन के ऊपर टैप करोगे तो यहाँ पर आप लोग को पूरा यहाँ पर रिमूव होने का आप लोग को देखने को मिल जाएगा। अब कंफर्म का ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर देना, आप सभी चीज़ आप लोग का यहाँ पर जो है रिमूव हो जाएंगे और यहाँ पर जो है अनबाइंड आप लोग का स्मार्ट वॉच में लिखा हुआ आ जाएंगे एंड देन ये स्मार्ट वॉच फिर से आप लोग का इस तरीके से हो जाएंगे। और यहाँ पर जो आप लोग का स्मार्ट वॉच सही भी हो जाएंगे, क्योंकि अगर आप लोग का स्मार्ट वॉच हैंग कर रहा होगा तो ये पूरी तरीके से आप लोग का स्मार्ट वॉच को यहाँ पर जो है सही कर देगा। उसके बाद जो है आप लोग का स्मार्ट वॉच को कनेक्ट करना है। ध्यान रहे जो सा मैंने आप लोग को ऑप्शन बताया, रिसेट करना है, रिमूव करना है, सॉफ्टवेयर को अपडेट करते रहना है, यानी कि ओटी अपग्रेड, स्मार्ट वॉच को बार बार कनेक्ट करना। अगर आप लोग ऐसे करोगे तो आप लोग का स्मार्ट वॉच कभी भी हैंग नहीं करेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। So thanks for watching.